लो फ्रेंट्स मैं हूं समीर कोकर वेलकम टू माई चैनल कैसे आप सब ठीक है खरेसे हैं तो कल एक ट्रेलर रिलीज हुआ है तो मैंने सुचा इस पर अपना भी एक रिवियू दे दूँ एक हॉलिवुड की अपकमिंग मुवी है जो के क्रिस्मस पर रिलीज होगी अच्छा आपको याद होगा है कि 1995 में एक मुवी आई थी जुमान जी के नाम से जो के मतलब काफी उस टाम में हट रही थी मुवी और मेरी तो सपेशली बहुत फेवरेट मुवी रही है क्योंके बहुत अच्छी मुवी थी और मैं बच्पंदा मेरा दो मुझा याद है तो वीस्या ऐल्सबर्ग ने एक बुख लिखी थी बोर्ड गेम से रेलेटिड एक स्कूल बुख थी तो उस पर बेस टी मुवी थी और रॉबन विलियम्स इसमें जो लीड रोल में थे तो उसके बाद 2014 में रॉबन विलियम्स की डेथ हो गई तो उसके बाद जो है टून सेवन्टी मे और भी दूसरी का निक जॉनस भी थे तो उनको लेके नोंने मुवी बनाई थी के जुमान जी वेलकम टू दी जेंगल और काफी ये मुवी भी हिट रही थी काफी अच्छा बिजनिस किया था एक एडवेंचरिस मतलब फैंटिसी एडवेंचरिस कॉमेडी थी काफी अच्छा ये मुवी का आ रहा है मतब थर्ड इंस्टॉल्मेट कहलें वो रिलीज होगी जो कि क्रिस्मस पे और सेम डारेक्टर है जैक कैसडन वो ही इसको डारेक्ट कर रहे हैं और कास्ट में भी अल्मूस सेम है डिवेंच जॉनसन आपको नज़र आएंगे उसके लावा जो है इसम करती थी उस टाइम में तो वहां से उनको फॉलो करता रहा हूं तो वह तो मेरे काफी मोस्ट फेवरिट हैं उनकी काफी मुवीज मुझे पसंद रही है मतब बीच में उन्होंने रैसलिंग छोड़ दी ती तो उसके बाद मुवी इसमें हॉलिवड में जो है कदम रखा था 2004 या 5 में जहां तक मुझे याद है तो उसके बाद इनकी मुझे जो इनकी स्पेशली मुवी पसंद आए स्कॉर्पियन किंग मुझे बहुत ज़्याद है इनकी पसंद ए उसके लावा जैर्नी टु दी मिस्टीरियस आइलेंड बहुत ज़्याद है मुझे और लास मैं ने बहुत पसंदे हैं उनकी कॉमेंडी टाइमिंग्स और जिस तरह उनके मतलब एक्सप्रेशन्स इस्पेशली होते हैं बहुत मदा आता है उनको देखके और उनकी जो गलिवर्स ट्रैवल्स मुझे बहुत मुवी पसंद आई थी इसके लावा उनकी घूस बंस एक मुवी आई थी उसमें इनका जो करक्टर था वो भी बड़ा मुझे पसंद आता जबदद लगा था इसके लावा जो है इसमें केरन गिलान है वो भी गलão C gonna मुवी अब आई थी जो मैंने भी देखी नहीं बें आज मैं सुच रहूं कि यह मुवी में देखो जिसका नम है anna welche comes home इसमें जो baby sitter का इनका character है तो ये भी इसमें आपको नजर रहुए तो मतलब कहने का व tengah है जो सीक्वल में इसमें थी तो आ अलमूसई ने रूसुर भी इपना हो ऑपया हुआ ज्यादा कुए difference को अधको फिल नहीं तो वो इस्पेशली देखने के लिए तो जरूर मुझे अमीदे के यार यह मुवी अच्छी होगे और इनतजार रहेगा बागी एक एडवेंचर मुझे इसके जो सीक्वल का जो ट्रेलर उसमें ज्यादा नजर आ इसमें भी वही है उल्दो मतब स्पेंसर जो एक मिसमें लड़का जो है करेक्टर है वो इसमें जिस तरह बोर्ड गेम्स को रिपैर करता हूँ नजर आ रहे है अपने ग्रेंट फाद मुवी जो ट्रेलर में जो चीज नजर आ रही है फिर वही एडवेंचर वगर आपको नजर आएगा मौंटेंस वगरा भी भर फीले पाहाड भी आपको नजर आएगा और जंगल भी नजर आएगा इस पर जुमान जी जिस तरह इसको मतलब कहा जाते है अच्छा जुमान ज नाम है रॉबन विलियमस को जो है मैं जो है वो समझता था जुमान जी बारहल ट्रेलर काफी अच्छा है और इंटर्टेनिंग ट्रेलर है और मुझे उम्मीद है कि यार यह मूवी बहुत ही अच्छी होगी तो क्रिस्मस पर रिलीज होगी तो मैंने सुचा चोटा सा अपन करते हैं अगली वीडियो में